एप्पल का नया आईफोन, जी हाँ, एप्पल अब क्या कर रही है कि आने वाले समय में प्लान कर रही है कि सारे के सारे जो नए आईफोन्स हैं वो शायद आपको इंडिया में बनते हुए देखने को मिले। और लग रहा है इन सब की शुरुआत हो चुकी है iphone 11 से, क्योंकि रिसेंट न्यूज निकल के आई कि जो iphone 11 है ना वो बनेगा इंडिया के अंदर। जी हाँ, आप लोगों ने सही सुना। अब इसका मतलब क्या आगे की पूरी कहानी क्या, ऐसा क्यों हुआ है, सारी बात इस वीडियो में डिस्कस करने वाली है। तो अगर वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा हो तो डेफिनेटली लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और काफी सारे लोग वीडियो देखते हैं यार पूरा, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, इतना ज्ञान लेके जाते हो यार, सब्सक्राइब भी कर दिया करो। खैर आपकी मर्जी जो आपको करना है। लेकिन अगर हम बात करें एप्पल की, तो एप्पल की खास बात यह कि एप्पल जो है ना वो हमेशा से प्रीमियम सेगमेंट में स्मार्टफोन्स बनाती है, बहुत ही ज़्यादा महंगे स्मार्टफोन्स होते हैं। अब इंडिया में जब आते हैं तो और ज़्यादा महंगे होते हैं। इसके दो तीन रीज़न होते हैं। सबसे पहले तो कस्टम ड्यूटी होती है। कोई भी फ़ोन अगर बाहर से आएगा ना, बीस से परसेंट उसकी कीमत बढ़ी आएगी, मतलब twenty to twenty five percent कीमत इंक्रीज हो जाती है। इसके बाद जी एस टी अलग लगता है, जी एस टी की बात नहीं कर रहा, एटीन परसेंट जी एस टी अलग लगेगा, twenty to twenty five percent custom duty अलग लगेगी। जी हाँ, कुछ इस टाइप की चीजें होती हैं। इसके साथ ही इंडिया में वो रीसेलर्स के थ्रू बेचती है, खुद डायरेक्ट नहीं बेचती, तो उनका प्रॉफिट मार्जिन आ जाता है और आईफोन की कीमत बहुत हो जाती है। लेकिन अब क्या हो रहा है कि आईफोन जो वो एप्पल है वो डायरेक्टली इंडिया में मैन्युफैक्चर करेगी। एप्पल की जो सबसे बड़ी मैन्युफैक्चरिंग, मतलब उनकी मैन्युफैक्चरिंग पार्टनर कह सकते हैं, वो है फॉक्सकॉन, जो कि है ताइवानीज कंपनी, और वो इन आईफोन्स को इंडिया में बनाएगी। अब मैं यहाँ पे क्लैरिफाई कर देना चाहता हूँ, ये जो आईफोन्स है वो कंप्लीटली मतलब made in india हम इन्हें कह सकते हैं, लेकिन रियलिटी में असेंबल्ड इन इंडिया होंगे। इनके पीछे ये भी लिखा जाएगा designed by Apple in California, assembled in India, यानी कि जो आईफोन्स है उन्हें वो इंडिया में असेंबल करेंगे। क्योंकि काफी सारी कंट्रीज है, जैसे हम बात करें ताइवान की, फिलीपींस की, इंडोनेशिया की, वियतनाम की, यहाँ पे काफी सारे कंपोनेंट्स बनते हैं और ये सारे कंपोनेंट्स इंडिया में धीरे धीरे इंपोर्ट होंगे और इंपोर्ट होने के बाद इनको असेंबल किया जाएगा। और असेंबल करने पे इस एक डिफरेंस बता देता हूँ, बीस से पच्चीस परसेंट कस्टम ड्यूटी देनी पड़ती है अगर पूरा का पूरा फोन इंपोर्ट कर रहे हो। लेकिन अगर फोन के कंपोनेंट्स इंपोर्ट कर रहे हो तो thanks to make in India campaign यहाँ पे आपको वन से टू परसेंट ड्यूटी देनी पड़ती है। तो देखा तो फोन की जो कीमत होती है वो काफी कम हो जाती है। इसलिए जितने भी आपको फोन made in india देखने को मिलते हैं, फिर मेक इन इंडिया का यूज करके जितनी भी चाइनीज कंपनीज अपने इंडिया में फोन बना पा रही है ना, इसलिए वो फोन्स की बनाने की कीमत थोड़ी कम रख पाते हैं, क्योंकि टैक्सेस होते हैं ना गवर्नमेंट को, वो थोड़े कम देने पड़ते हैं। अब शायद यहाँ पर भी यही चीज हो सकती है। वेल, अभी के मामले में बात की जाए तो अभी सिर्फ iphone 11 होने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं है कि एप्पल ने अभी ये कर रही है। इससे पहले आईफोन एस ई जो पुराना वाला था, आईफोन टेन are पिछले साल, वो भी इंडिया में मैन्युफैक्चर कर रही थी फॉक्सकॉन की फैसिलिटी जो साउथ इंडिया के अंदर है। और खास बात यह कि आईफोन टेन are जब बनने लगा था उसकी कीमत भी आपको थोड़ी थोड़ी कम देखने को मिलने लगी। इवन सेल वगैरह में तो कई बार आपको फोर्टी थाउजेंड या बिलो फोर्टी थाउजेंड में भी देखने को मिलता है। और अगर ऐसी पूरी कहानी चलती रहे ना तो लग रहा है कि आने वाले समय जो नए iphone 12 हो वो भी इंडिया में बनने लगे, क्योंकि जो एप्पल है ना वो चाइना के ऊपर अपनी जो डिपेंडेंसी वो खत्म करना चाहता है और अलग अलग कंट्रीज देख रहा है, और इंडिया जो है ना वो इस लिस्ट में टॉप पे आता है। इवन फॉक्सकॉन के साथ ये भी बातचीत चल रही है कि वन बिलियन डॉलर का एक और प्लांट बनाएंगे एप्पल के लिए एक्सक्लूसिव, और वहाँ पे एप्पल के और दूसरे प्रोडक्ट्स भी मैन्युफैक्चर करेंगे, क्योंकि फिलहाल के लिए जो कंपोनेंट्स होते हैं वो सारे बाहर से आते हैं। तो ऐसा कुछ प्लान भी चल रहा है, काफ़ी सारे मेजॉरिटी कंपोनेंट्स को भी इंडिया में मैन्युफैक्चर किया जाए। इसके साथ ही इंडिया में जो आईफोन बना है उसे तो इंडिया में तो बेचे ही बेचे, इंडिया के बाहर ले जाके यू एस में बेचे। मतलब कितनी बढ़िया बात होगी ना कि इंडिया में बन रहा है अमेरिका का आईफोन और अमेरिका में जब बिकने के लिए जा रहा है तो पीछे लिखा रहा है असेंबल्ड इन इंडिया। कितनी बढ़िया चीज़ होगी ना ये। जी हाँ, कुछ इस टाइप की चीज़ आपको फ्यूचर में देखने को मिल सकती हैं। तो इसका मतलब यह है कि इंडिया में जब आईफोन्स बनेंगे तो ऑब्वियसली एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, लोगों को काम मिलेगा, स्किल्स होगी और डेफिनेटली बाहर की करेंसी इंडिया में आएगी तो उसको इंडिया को बेनिफिट मिलेगा इस चीज़ के कारण। और iphone 11 बनना स्टार्ट हो गया तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब देखने वाली बात है कि जो नेक्स्ट जनरेशन के आईफोन्स होते हैं वो कब बनना शुरू होते हैं, क्योंकि जब वो बनना स्टार्ट होंगे ना तभी असली मजा आएगा। वैसे देखा तो iphone 11 बन रहा है, अभी प्रो और प्रो मैक्स नहीं बन रहे, लेकिन खास बात है कि जो iphone 11 है ना वो इस समय दुनिया में सबसे ज्यादा बिकने वाला आईफोन है। तो सीधी मतलब यह है कि कुछ ना कुछ बेनिफिट तो आगे चल के होगा ही होगा। और इसी के साथ ही अगर हम बात करें, आप में से काफी सारे लोगों का सवाल होगा कि आखिर प्राइसिंग का क्या होगा। यार मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, प्राइसिंग होती है ना आईफोन की वो अभी महंगी रहने वाली है, अभी वो एकदम से सस्ती नहीं होगी। यानी कि अगर आज आईफोन बन रहा है तो आप मत समझना कल से आईफोन की कीमत कम हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। काफ़ी महीनों तक आपको सिमिलर प्राइसिंग पे आईफोन देखने को मिलेगा। यानी कि क्या होता है कि अभी क्या है कि स्टॉक्स आ चुका है कंपनीज के पास, यानी कि फ्लिपकार्ट हो गई, अमेजन हो गई, दुकान वाले हो गए, इनके पास ऑलरेडी स्टॉक है। जो महंगे आईफोन जो बाहर से इंपोर्ट करके लाए थे वो सारे अभी के समय में रखे हैं, उन्हें अभी कंप्लीट बेचना है। अगर वो सारा स्टॉक बेच देंगे तब एप्पल उन्हें नया स्टॉक देगी जो कि इंडिया की फैक्ट्री से बना होगा, और एप्पल अगर चाहे तो उसमें जो फाइनल जो एम आर पी प्राइस है iphone 11 का वो कम कर सकती है। जी हाँ, ये चीज पॉसिबल है। तो आप मान के रखिए कि अभी एकदम से तो उसका प्राइस कम नहीं होगा, लेकिन सितंबर अक्टूबर जब हम दिवाली का टाइम रखते हैं ना, जब हमें काफी बड़ी बड़ी सेल्स देखने को मिलती है, तब आप iphone 11 पे मेजर डिस्काउंट एक्सपेक्ट कर सकते हो। जब आईफोन पर उस समय मेजर डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा तो आप समझ सकते हैं कि जो आईफोन आप खरीदने वाले हो ना वो शायद इंडिया में ही बना हो। जी हाँ, ये बात हो जाती है। और तो और सिर्फ इतनी प्लानिंग नहीं है, अभी आने वाले एक दो महीनों के अंदर यानी सितंबर अक्टूबर के अंदर ही जो एप्पल है ना वो प्लान कर रही है iphone 12 का इवेंट, और लग रहा है कि उस इवेंट के बाद से जो एप्पल है वो इंडिया में अपना खुद का ई कॉमर्स स्टोर खोलेगी। यानी कि अभी एप्पल जो है वो रीसेलर्स के थ्रू बेचती है, जो बीच में उनका जो प्रॉफिट मार्जिन जो कट आता है वो आ जाता है। लेकिन अगर एप्पल चाहे तो अगर आने वाले समय में इंडिया में अगर आईफोन बना रही है और उसके बाद वो डायरेक्टली अपनी ई कॉमर्स वेबसाइट के थ्रू डायरेक्टली बेचे, तो हो सकता है कि बीच के जो प्रॉफिट मार्जिन और जो एक्स्ट्रा टैक्सेस हो रहे थे अगर वो माइनस हो जाए और जो डायरेक्टली जो बेनिफिट है वो कंज्यूमर्स को पास करना चाहे एप्पल, जो कि बहुत ज्यादा चांसेस ऐसा वो करेगी, तो आईफोन की कीमत रिड्यूस हो सकती है। जी हाँ, क्योंकि एप्पल है ना वो भी जानती है कि इंडिया प्राइस सेंसिटिव मार्केट है, इसलिए इंडिया के लिए स्पेशली फोकस्ड उन्होंने आईफोन एस ई को डेवलप किया और उसे आईफोन एस ई को ना इंडिया में भी साइमल्टेनियसली अवेलेबल करवाया जब वो दुनिया भर में दूसरी जगहों पे अवेलेबल करवा रही थी। जी हाँ, तो मतलब इंडिया में जो एप्पल है ना उसने अपना मेन फोकस तो रखा हुआ है और iphone 11 को भी इंडिया में बना रहे हैं। यानी कि एप्पल अगर अपने ज्यादा प्रोडक्ट की अगर इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग करेगी तो इसी के साथ ही उसे इंडिया में अपने जो फोन है उन्हें कम कीमत पर बेचने में भी हेल्प मिलेगी और अपना वो खुद का ई कॉमर्स स्टोर भी खोल सकते हैं। तो डेफिनेटली आईफोन की कीमत कम होगी, लेकिन फिलहाल अभी कम नहीं होने वाली, आने वाले कुछ महीनों तक आपको इसी रेट पे देखने को मिलेंगे। लेकिन अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का एक टाइम हो सकता है जहां पे आपको आईफोन्स, यहाँ पे खासतौर पे इलेवन, इलेवन प्रो, जो इन आईफोन्स जो इंडिया में बनने लगे ना, इन पे एक मैसिव डिस्काउंट देखने को मिले, ये चीज़ पॉसिबल है। और अगर ऐसी ही चीज़ें चलती रही और नए आईफोन भी इंडिया में बनने लगे तो आप मान के रखिए कि एप्पल जो है ना वो तो अभी अभी ई कॉमर्स स्टोर खोल रही है अपना, आगे चल के कंप्लीटली अपना फिजिकल स्टोर भी खोल सकती है अगले साल तक, और वहाँ पे अपने नए एप्पल प्रोडक्ट्स को भी जनता को प्रोवाइड करवा सकती है। और अगर ऐसा होता है ना, ये तो काफ़ी ज़्यादा कमाल की बात होगी, मतलब तब तो मज़ा आ जाएगा। यानी कि एप्पल का स्टोर इंडिया में जो एप्पल उसे खुद चलाते, कोई रीसेलर नहीं चलाता। अगर ऐसा होता है तो काफ़ी बढ़िया बात होगी और वहाँ पर आपको कमाल कमाल के एप्पल प्रोडक्ट्स काफ़ी सही प्राइस में देखने को मिलेंगे। खैर देखते हैं कि आने वाले समय में एप्पल के आईफोन की कीमत कब कम होती है और कितनी कम होती है, ये एक सवाल रहेगा। वैसे ये न्यूज़ सुन के आप लोगों को कैसा लगे जो एप्पल है वो इंडिया में अपने आईफोन बनाने वाली है, ये बात मुझे नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो डेफिनेटली लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you आपके वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.